powerpoint की इस video में आज हम जानेंगे macro के बारे में। जब आप macro पे क्लिक करोगे तो हमारे पास macro की विंडो आ जाएगी। सबसे पहले आपको अपने macro का नेम देना होता है, जैसे कि यहाँ पर मैं लिख देता हूँ माई macro वन। इसके बाद नीचे आपको अपने macro को सिलेक्ट करना होता है कि आप अपने macro को कहाँ पर अप्लाई करना चाहते हो। ऑल ओपन प्रेजेंटेशन पे को सिलेक्ट करोगे तो आपका ये जो macro है आपकी सभी प्रेजेंटेशन पे वर्क करेगा। और यहाँ पर आप my P P T one, my P P T one क्या है, ये मेरी इस प्रेजेंटेशन का नेम है। तो अगर आप अपनी इस प्रेजेंटेशन को सिलेक्ट करोगे तो जो भी आप macro बना रहे हो वो आपका इसी प्रेजेंटेशन पे वर्क करेगा। और अगर आप चाहते हो सभी प्रेजेंटेशन पे वर्क करे तो आपको ऑल ओपन प्रेजेंटेशन को सिलेक्ट करना है। तो अभी मैं माई पी पी टी वन को सिलेक्ट कर रहा हूँ क्योंकि मैं चाहता हूँ इसी प्रेजेंटेशन पे macro वर्क करे। मैंने यहाँ पर macro का नेम दिया, इसके बाद क्रिएट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर vba ओपन हो गया है। अब देखिए यहाँ पर हमारे पास मेथड आ गया, ये हमारा मेथड की स्टार्टिंग है, ये हमारे मेथड का नेम है, यहाँ पर हमारा मेथड एंड हो रहा है। अब यहाँ पर मैं एक छोटा सा मैसेज बॉक्स बनाना चाहता हूँ, तो यहाँ पर मैं लिखूँगा एम एस जी, इसके बाद बी ओ एक्स, यहाँ पर स्पेस देके यहाँ पर मैं डबल कोट दूंगा। इसके बाद यहाँ पर मैं लिख दूंगा कुछ भी, जैसे कि हेलो I am कौशल, ठीक है, फ्रॉम DevelopersGuides, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए आपको बता भी देता जाए कि मैसेज बॉक्स, प्रॉम्प्ट और कुछ इस तरीके से आपको लिखना है। इसके बाद आप इसको कंट्रोल एस प्रेस कर दीजिए, यहाँ पर येस कर दीजिए और आप अपने vba को क्लोज़ कर दीजिए। अब मैं macros पे जाऊंगा और यहाँ पर मैं अपने macro को सिलेक्ट करूंगा और यहाँ पर मैं रन पे क्लिक करूंगा तो देखिए यहाँ पर मैसेज आ रहा है hello I am Kaushal from developer guides. Okay पे क्लिक करेंगे तो macro हमारा क्लोज हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर मैं macro को सिलेक्ट कर रहा हूँ, यहाँ पर आप एडिट पे क्लिक करोगे तो आप अपने macro को एडिट कर सकते हो। जैसे कि यहाँ पर मैं कुछ और लिख देता हूँ, जैसे कि मैं लिख देता हूँ I live in Faridabad, ठीक है, मैं अभी यही लिख देता हूँ कुछ इस तरीके से। कंट्रोल एस करा, येस कर दिए चेंजेस और इसको मैं क्लोज़ करूँगा। macro पे जाएंगे, सिलेक्ट करके रन पे क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पर I live in Faridabad आ रहा है। इसके बाद इसमें स्टेप का ऑप्शन मिलता है, तो आप अपने macro को सिलेक्ट करिए, स्टेप इनटू पे क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको एक एक स्टेप बताएगा। अभी देखिए मैं इसको क्लोज़ कर रहा हूँ और यहाँ पर मैं macro पे फिर से क्लिक कर रहा हूँ, इसको सिलेक्ट करेंगे। अगर आप डिलीट करना चाहते हो तो आप डिलीट पे क्लिक कर दीजिए तो आपका macro डिलीट हो जाएगा। और रन करना है तो रन पे क्लिक करिए, आपका macro रन हो जाएगा। तो इस तरीके से आप powerpoint में macro को क्रिएट कर सकते हो, एडिट कर सकते हो। अगर आपको इसमें कुछ भी डाउट हो तो आप मुझे कमेंट करके बता देना।